असलामलेकम वियूर्स कैसे हैं आप आपके साथ राष्टा अफ्टर एक और नई रेस्पी के साथ हाजर है तो आप ये रेस्पी देखें आज हम राइता बनाते हैं जो के आपको जरूरत पड़ती है कि जब भी आपका दिल चाहे तो आप मिक्स राइता खा सकते हैं तो सबसे परदे हमने लिये हैं एक अलू जो बरीड कटा हुआ है और एक टमाटर थोड़ी सी हरी मिरच थोड़ा सा प्याज इसको वौश कर लिया था नमक लगाके ताकि इसकी कड़वार निकल जाया है और थोड़ी सी एक गाच्च्र मेंने लिया है एक खीरा लिया है और य उसके बाद ये है हरी चटनी ये हमारा एक किलो दही है तो अब हम इसका रायता बनाते हैं बिस्मिल्लार रख्मान रहीम ये मैंने पहले भी प्हेंट लिया है अब हम इसमें हस्पे जरूरत चटनी डाल देंगे तो ये जीरा और नमक ये भी इसमें चला गया अब हम ये सारी चीजें इसके अंदर एड़ कर देंगे बौब मलास करें जागते हैं जाते हैं गहाँ बच्टनी जागते हैं ये जाल पालुब मैं ये अंदर टूप। यह मिक्स बन जाए है बेशक आप इसे आलू कीटिकियों के साथ खा सकते हैं वैसे भी आप खा सकते हैं चावलों के ऊपर डाल के वो तो और मसा करेगा और बहुत ही अच्छा बना है तो यह मेरी एक छोटी सी और सिंपल सी रेस्पी है जो के आपको बहुत पसंद आएगी और आप इससे खा के बहुत लुत्वफंदोस होंगे तो आप जरूर इस तरह की देशी रेस्पीज बनाया करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और जरूर आप शेयर करें और आपको इसी तरह निव निव रेस्पीज मिलती रहेंगी थैंक यू अलाहाफीज